नमस्कार सभी साथियों को, स्वागत करता हूं सभी का इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है study with PN Lodha. Rajasthan का भूगोल क्लास नंबर थर्टी फोर आज हम पढ़ने वाले हैं साथियों। इसके पहले तैंतीस क्लासों की मैंने प्लेलिस्ट बना रखी है, टेलीग्राम पर भी उसका लिंक डाल दिया था प्लेलिस्ट का, और इस वीडियो का जो कमेंट बॉक्स है वहाँ पर भी पिछली तैंतीस क्लासों की जो प्लेलिस्ट है उसका मैं लिंक डाल दूंगा। और आप चाहो तो चैनल पर जाकर के राजस्थान जीके भूगोल नाम से संपूर्ण कोर्स आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो है राजस्थान के प्रमुख उद्योग। ठीक है, इस टॉपिक को बिल्कुल क्लियर करने वाले हैं। थर्ड ग्रेड मुख्य पेपर लेवल एक एवं लेवल दो के लिए बेहद उपयोगी। आज साथियों राजस्थान के प्रमुख उद्योग, ये जो टॉपिक है थोड़ा बड़ा टॉपिक है, कम से कम तीन क्लासें इसकी बनेगी, चौंतीस, पैंतीस, छत्तीस, ये तीन क्लासें आपके मान सकते हो क्योंकि बड़ा टॉपिक है थोड़ा। इस वीडियो में हम सूती वस्त्र उद्योग, चीनी उद्योग, कांच उद्योग और ऊन उद्योग, इन सभी चीज़ों को इस एक वीडियो में पढ़ने वाले हैं साथियों। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को, देखते हैं। देखिएगा यहाँ पर आपके बिल्कुल टॉपिक दे रखा है राजस्थान के प्रमुख उद्योग। मैं आपको बता दूं कि लेवल एक में आपके पास जो सिलेबस है साथियों, उसमें जो भूगोल का पार्ट टू है उसमें राजस्थान के प्रतीक चिन्ह, राजस्थान के प्रतीक चिन्ह आपको सिर्फ वही दिखाई दे रहा होगा। उसके बाद में आपके पास जो सिलेबस है और कोई टॉपिक नहीं मिलेगा। तो आप सोचोगे कि ये तो हमारे सिलेबस में ही नहीं है, तो ऐसा नहीं है। आपके जो राजस्थान का जो भूगोल पार्ट टू है, प्रतीक चिन्ह के बाद में और भी आपके साथियों टॉपिक दे रखे हैं, लेकिन वो जो सिलेबस आपके पास है उसमें एक पेज गायब है, इस वजह से आपको वो टॉपिक नहीं मिल पाते हैं। जैसे प्रमुख योजनाएं, जैसे प्रमुख खिलाड़ी है, फ्लैगशिप योजनाएं हैं, ये सारे उस पेज जो गायब हुआ पेज है ना वहाँ पर दे रखे हैं। तो आपके पास एक पेज की कमी है जो सिलेबस आपके पास है ना। आप कहते हो ना कि सर ये तो हमारे सिलेबस में नहीं है, तो भैया जी उस सिलेबस में एक पेज की कमी है उसमें। देखो यहाँ पर राजस्थान के प्रमुख उद्योग दोनों लेवल में है, लेवल एक के लिए भी है और लेवल दो के लिए भी है। बात करेंगे उद्योगों की, तो राजस्थान औद्योगिक दृष्टि से पिछड़े राज्यों की श्रेणी में आता है। राजस्थान औद्योगिक दृष्टि से जैसे विकसित, विकासशील और पिछड़े, तो लगभग पिछड़े राज्यों की श्रेणी में आता है राजस्थान। लेकिन ये स्थिति साथियों पहले की अपेक्षा अब अच्छा सुधार हुआ है। पहले तो जैसे स्वतंत्रता के समय जब राजस्थान का गठन हुआ था, राजस्थान का एकीकरण हुआ था, तो बहुत ही खराब हालत थी उद्योगों में, लेकिन धीरे धीरे उनमें सुधार हुआ और वर्तमान में लगभग अच्छी स्थिति में धीरे धीरे आ रहा है। तो हम प्रमुख उद्योगों को देखेंगे, राजस्थान के जो प्रमुख उद्योग है उनको देखते हैं साथियों। देखिएगा, सबसे पहले हम बात करेंगे सूती वस्त्र उद्योग के बारे में, टेक्सटाइल इंडस्ट्री जिसको हम कह सकते हैं इंग्लिश में। तो सूती वस्त्र उद्योग में कैसे कैसे प्रश्न बन सकता है, आपको कौन कौन सी चीज़ें बिल्कुल याद करनी ही पड़ेगी, उन सभी के बारे में चर्चा करेंगे। देखिएगा, पहली चीज़ तो जो सूती वस्त्र उद्योग है ये कैसा उद्योग है, कृषि आधारित उद्योग है साथियों। कैसा उद्योग है? कृषि आधारित, क्योंकि जो सूती कपड़े बनाए जाते हैं इनका मुख्यतः जो कच्चा माल आता है वो खेतों से आता है, कृषि के माध्यम से आता है साथियों।
तो ये जो उद्योग है ये किस पर आधारित है? कृषि आधारित उद्योग है। और दूसरी चीज, राजस्थान का ये सबसे प्राचीन उद्योग है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन एग्जामिनर यहाँ से बना सकता है आपका कि भाई राजस्थान का सबसे प्राचीन उद्योग कौन सा है, तो आपके विकल्प रहेगा सूती वस्त्र उद्योग राजस्थान का सबसे प्राचीन उद्योग है साथियों, जो कि कृषि पर आधारित उद्योग है। इसको विशेष तौर पर याद रख लेना, राजस्थान का सबसे प्राचीन उद्योग कौन सा है? आपके सूती वस्त्र उद्योग है। जब राजस्थान का निर्माण हुआ था तो उस समय राजस्थान में कुल सूती कपड़े की जो मिलें थी वो सात ही थी। वर्तमान में तो ज़्यादा हो गए, लगभग अड़तीस के आसपास वर्तमान में सूती कपड़े की मिले हैं। ले, लेकिन राजस्थान निर्माण के समय की अगर हम बात करें, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट ये बनता है कि राजस्थान निर्माण के समय राजस्थान में कुल सूती कपड़े की मिलें कितने थी, कितनी थी, तो आपका सही उत्तर रहेगा सात मिलें थी साथियों। कितनी? सात मिलें थी, मतलब सात फैक्ट्रियां थी, एक तरह से यूं कह सकते हो मिलों को, जहां पर सूती कपड़े बनाए जाते हैं, तो वहां पर वो जो फैक्ट्रियां कितनी थी साथियों? सात थी। और ये सबसे प्राचीन उद्योग है और किस पर आधारित है? कृषि पर आधारित। क्लियर है सभी के यहाँ तक? चलिए आगे बढ़ते हैं। देखो, rajasthan me suti vastra udhyog को दो भागों में मुख्य रूप से वर्गीकृत किया जाता है, एक तो निजी क्षेत्र और एक सार्वजनिक क्षेत्र। मुख्य रूप से तो दो ही है, एक और आता है आपके सहकारी क्षेत्र। कौन सा क्षेत्र साथियों? सहकारी क्षेत्र भी आता है। लेकिन यहाँ पर मुख्य रूप से अगर हम बात करें तो मुख्य रूप से जो सूती वस्त्र उद्योग है इसको कितने भागों में बांटा गया है? दो भागों में। कौन कौन से दो भाग है? एक तो निजी क्षेत्र है और एक सार्वजनिक क्षेत्र है। सार्वजनिक का मतलब गवर्नमेंट का, किसका है सार्वजनिक का मतलब? गवर्नमेंट पर उसका अधिकार है साथियों। और निजी क्षेत्र का मतलब किसका है? किसी एक पर्सनल व्यक्ति का, किसी एक पर्सनल व्यक्ति का या दो चार व्यक्तियों का पर्सनल है वो, उस पर राज्य सरकार का अधिकार नहीं होता है। जो निजी फैक्ट्रियाँ होती है वो सभी चीज़ें इसके अंतर्गत आ जाती है, निजी खुद की। तो साथियों हम पहले निजी क्षेत्र की जो प्रमुख सूती वस्त्र जो मिले हैं उनको देखेंगे, प्रमुख प्रमुख देखेंगे, जहां से एग्जामिनर क्वेश्चन बना सकता है। फिर उसके बाद में हम देखेंगे सार्वजनिक क्षेत्र की सूती मिले। तो चलिए, ये जो rajasthan me suti vastra udhyog है इसमें निजी क्षेत्र के अंतर्गत जो जो प्रमुख मिले हैं उनको देख लेते हैं। आपके पहला आता है निजी क्षेत्र प्रमुख मिले में the krishna mils limited. इसका नाम तो सभी ने सुनी रखा होगा, the krishna mils limited. साथियों बहुत ही बार यहाँ से प्रश्न पूछा गया है, कहाँ पर स्थित है? तो अजमेर के अंतर्गत, अजमेर जिले के अंतर्गत स्थान का नाम है ब्यावर। कहाँ पर? ब्यावर अजमेर में the krishna mils limited स्थित है साथियों। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बनता है, the krishna mils limited कहाँ स्थित है? अज-, ब्यावर अजमेर में स्थित है और इसकी स्थापना अठारह सौ नवासी में की गई थी। देखो कितनी पुरानी है, अठारह सौ नवासी में the krishna mils limited की स्थापना की गई थी और ये राजस्थान की प्रथम मिल है। देखो निजी क्षेत्र में है ये, कौन से क्षेत्र में? निजी क्षेत्र में साथियों। तो खैर ये तो सार्वजनिक क्षेत्र में अब आई है, लेकिन जब इसकी स्थापना की गई थी तब ये किस क्षेत्र में थी? निजी क्षेत्र में। तो एक क्वेश्चन बनता है कि राजस्थान की सबसे प्राचीन मिल कौन सी है? The krishna mill limited है। सूती वस्त्र की बात की जा रही है यहाँ पर।
सबसे प्राचीन सूती वस्त्र मिल कौन सी है? The Krishna limited. कब स्थापना की गई? अठारह सौ नेवासी में। कहाँ पर स्थित है? ब्यावर अजमेर में। राजस्थान की ये प्रथम मिल्स है और ये निजी क्षेत्र की है साथियों। कैसी है ये? निजी क्षेत्र की। और दामोदर दास राठी की सहायता से इस मिल का, इस मिल का निर्माण किया गया था, इस मिल को लगाया गया था, इस फैक्ट्री को लगाया गया था। किसने? दामोदर दास राठी के द्वारा। और वर्तमान में ये जो मिल है ये किसमें आ गई है? सार्वजनिक क्षेत्र में आ गई है। कौन सी मिल पड़ी है अभी हमने? The krishna mills limited, जो हमने पढ़ी है निजी क्षेत्र में, लेकिन वर्तमान में किसमें है? सार्वजनिक में। इसका जो, इसकी जो स्थापना की गई थी अठारह सौ नेवासी में इसकी स्थापना हुई। कहाँ पर स्थित है? ब्यावर अजमेर में स्थित है। राजस्थान की प्रथम मिल्स कौन सी है? The krishna mills limited. किसके द्वारा? दामोदर दास राठी के द्वारा। और वर्तमान में ये किसमें है साथियों? सार्वजनिक क्षेत्र में आ चुकी है। तो यहाँ तक सभी के क्लियर है। अभी हमने एक ही मिल पड़ी सूती वस्त्र उद्योग के अंतर्गत निजी क्षेत्र में the Krishna limit, the Krishna mills limited. ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बन जाता है, तो इसको अच्छी तरह से बिल्कुल याद रखना है, नोट बनाना है इसके। ने आगे हम बात करें तो दूसरी जो निजी क्षेत्र की मिल आती है वो है मेवाड़ टेक्सटाइल मिल। कौन सी मिल साथियों? मेवाड़ टेक्सटाइल मिल के नाम से आती है और ये भी एक निजी क्षेत्र की मिल है। इसकी स्थापना की गई थी 1938 में और कहाँ पर स्थित है? भीलवाड़ा में। देखो एक चीज याद रखना भाई, एक चीज आपको ये याद रखना है, प्रश्न कैसे बन सकता है। प्रश्न बना मेवाड़ टेक्सटाइल मिल सार्वजनिक है या निजी, तो आपका आंसर रहेगा निजी क्षेत्र की है। दूसरा प्रश्न बना मेवाड़ टेक्सटाइल मिल की स्थापना कब की गई, तो आपका उत्तर रहेगा 1938 में। तीसरा प्रश्न बना मेवाड़ टेक्सटाइल मिल कहाँ पर स्थित है, तो आपका आंसर रहेगा भीलवाड़ा जिले में स्थित है साथियों। तो the krishna mills limited Beawar Ajmer में, जिसकी स्थापना अठारह सौ नवासी में की गई। और मेवाड़ टेक्सटाइल मिल ये तो प्रथम है राजस्थान की, और मेवाड़ टेक्सटाइल मिल ये आपके भीलवाड़ा में, और इसकी स्थापना 1938 में की गई थी साथियों। तो यहाँ तक सभी के क्लियर होना ही चाहिए। तीसरे नंबर पे जो मिल देखेंगे वो है आपके the Umaid Singh cotton mills. क्या नाम है? The Umaid Singh cotton mill. किस क्षेत्र की है? निजी क्षेत्र की। किस क्षेत्र की है साथियों? निजी क्षेत्र की है। इसकी स्थापना 1942 में की गई थी। किसकी? The Umaid Singh cotton mills की लिमिट जो स्थापना है ये की गई थी 1942 में, और ये है आपके पाली में। कहाँ पर स्थित है साथियों? The Umaid Singh cotton mills आपके राजस्थान के पाली जिले में स्थित है। और स्थापना कब की गई? 1942 में। मोस्ट इंपोर्टेंट फैक्ट यहाँ से ये बनता है कि यह राजस्थान की सबसे बड़ी सूती वस्त्र मिल है। ये मोस्ट इंपोर्टेंट। जबकि सबसे प्राचीन, सबसे पहली कौन सी है? The krishna mills limited Beawar Ajmer वाली। और सबसे बड़ी सूती वस्त्र मिल कौन सी है? The Umaid Singh cotton mills पाली में जो स्थित है, 1942 में जिसकी स्थापना की गई थी, यह राजस्थान की सबसे बड़ी सूती वस्त्र मिल है साथियों। तो यहाँ तक किसी के कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अभी हमने कौन सी मिल पढ़ी? निजी क्षेत्र की मिलें पढ़ी। निजी क्षेत्र में मुख्य रूप से तीन ही मिलें आती है। The Umesh Singh cotton mills 1942 में स्थापित पाली जिले में राजस्थान की सबसे बड़ी सूती वस्त्र मिल। दूसरे नंबर पे हमने देखा था मेवाड़ टेक्सटाइल मिल, स्थापना 1938 में, कहाँ पर स्थित है? भीलवाड़ा में। पहले नंबर पे हमने देखा था साथियों the krishna mils limited, कहाँ स्थित है? ब्यावर अजमेर में। स्थापना कब की गई? अठारह सौ नवासी में। कौन सी है ये? राजस्थान की प्रथम मिल है। और किसके द्वारा स्थापित की गई? दामोदर दास राठी के द्वारा। और साथियों वर्तमान में ये किस क्षेत्र में है? सार्वजनिक क्षेत्र में है। तो ये निजी क्षेत्र की प्रमुख मिलें हमने पढ़ी है। अब हम पढ़ेंगे सार्वजनिक क्षेत्र की प्रमुख मिलें। तो साथियों देखो सार्वजनिक क्षेत्र की इस प्रमुख सूती जो मिलें हैं उनको पढ़ते हैं आप। देखिएगा सार्वजनिक क्षेत्र की जो सूती मिलें हैं उसमें पहले नंबर पर आती है द एडवर्ड कॉटन मिल। क्या नाम है? The Edward cotton mill. साथियों ये भी आपके ब्यावर में ही स्थित है। ब्यावर कहाँ पर पड़ता है? आपके अजमेर में पड़ता है। कहाँ पर पड़ता है? अजमेर में पड़ता है। और साथियों इसकी स्थापना की गई थी 1906 में। कब की गई थी? द एडवर्ड कॉटन मिल की स्थापना 1906 में की गई। कहाँ पर की गई? ब्यावर अजमेर में की गई। और यह किस क्षेत्र की मिल है? तो ये सार्वजनिक क्षेत्र की मिल है साथियों। कौन सी? द एडवर्ड कॉटन मिल, स्थापना 1906 में, कहाँ पर? ब्यावर अजमेर में। साथियों एक चीज इंपॉर्टेंट ये याद रखना है कि the krishna mils limited जो है ये निजी क्षेत्र की प्रथम मिल है साथियों। कौन सी? निजी क्षेत्र की प्रथम mill the krishna mills limited है अठारह सौ नवासी में। 11 साल तो ये 6 साल 17 साल बाद साथियों द एडवर्ड कॉटन मिल की स्थापना की गई सार्वजनिक क्षेत्र में। कहाँ की गई? ब्यावर अजमेर में ही की गई साथियों। तो ये क्लियर है सभी के। सार्वजनिक क्षेत्र की दूसरी सूती मिल देखते हैं। देखो सार्वजनिक क्षेत्र की दूसरी सूती मिल आती है आपके द महालक्ष्मी कॉटन मिल्स। कौन सी? द महालक्ष्मी कॉटन मिल्स है। ये भी आपके ब्यावर अजमेर में ही स्थापित की गई। कहाँ पर? ब्यावर अजमेर में ही स्थापित की गई। और ये भी सार्वजनिक क्षेत्र की है। और इसकी स्थापना कब की गई? 1925 में की गई साथियों। कब की गई? 1925 में। तो ये विशेष तौर पे आपको सन और कहाँ पर स्थित है ये याद रखना ही पड़ेगा साथियों। अगर इनको याद नहीं रखा तो आपका जो सिलेक्शन है वो कहीं ना कहीं सिलेक्शन की दौड़ से आप इन चीज़ों को याद नहीं रख पाते हो तो बाहर हो जाते हो। द महालक्ष्मी कॉटन मिल्स, इसकी बात नहीं कर रहा हूँ, जो चीज़ें हम पढ़ रहे हैं ना सारी चीज़ें आपको याद रखनी ही पड़ेगी, पढ़ना ही पड़ेगा, क्योंकि नहीं पढ़ना है तो कुछ नहीं होगा, कोई दिक्कत नहीं, मत पढ़ो मत याद रखो, नौकरी नहीं लगोगे। और अगर नौकरी लगना है तो ये चीज़ें करनी ही पड़ेगी। स्थापना की गई 1925 में, कहाँ पर? ब्यावर अजमेर में द महालक्ष्मी कॉटन मिल्स की स्थापना की गई थी। तो ये दूसरी है आपके सार्वजनिक क्षेत्र की मिल। नेक्स्ट तीसरे नंबर की सार्वजनिक क्षेत्र की मिल को देख लेते हैं। तीसरे नंबर पे आता है आपके विजय कॉटन मिल्स। कौन सी? विजय कॉटन मिल्स आता है साथियों, जिसकी स्थापना 1932 में की गई थी। कब की गई थी? 1932 में इसकी स्थापना की गई थी और ये भी आपके अजमेर में ही स्थित है। कहाँ पर स्थित है ये? अजमेर में इसकी स्थापना की गई थी। कब की गई थी? 1932 में की गई थी। क्या नाम है? विजय कॉटन मिल्स इसका नाम है। और ये किस क्षेत्र के अंतर्गत कार्य है? तो ये सार्वजनिक क्षेत्र के अंतर्गत कार्यरत है। अब देखो, सार्वजनिक क्षेत्र के अंतर्गत मतलब सरकार पर इनका अधिकार है। किस पर? सर, किस पर, किसका अधिकार है? सरकार का अधिकार है। किस पर? इन मिलों पर। साथियों, जो भी हमने सार्वजनिक मिलें देखी है, इन पर किसका अधिकार है? सरकार का। अब देखो आगे बढ़ते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है जहां से डायरेक्टली प्रश्न पूछेंगे। केंद्र सरकार ने 2009 में भीलवाड़ा को वस्त्र नगरी का दर्जा दिया था साथियों। तो एग्जामिनर क्वेश्चन पूछ सकता है, जो हमने राजस्थान के उपनाम वाला टॉपिक पढ़ा था ना, राजस्थान के उपनाम वाला जो टॉपिक पढ़ा था उसमें मैंने आपको बताया था राजस्थान की वस्त्र नगरी क्या है? भीलवाड़ा है। आपको बताई थी ये चीज़ अच्छी तरह से। तो साथियों वस्त्र नगरी क्यों कहा जाता है भीलवाड़ा को? क्योंकि 2009 में केंद्र सरकार के द्वारा भीलवाड़ा को वस्त्र नगरी का दर्जा दिया गया था। अब दर्जा ऐसे तो मिला नहीं होगा, कोई तो खासियत होगी। क्यों? क्योंकि साथियों यहाँ पर वस्त्र नगरी इसीलिए कहते हैं इसको क्योंकि यहाँ पर जो ये सूती वस्त्र उद्योग है सर्वाधिक मात्रा में यहीं पर अब स्थापित हो चुके हैं और दूसरी चीज़ यहीं पर सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है। तो साथियों राजस्थान की वस्त्र नगरी कहा जाता है, किसको कहा जाता है? भीलवाड़ा को कहा जाता है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बन रहा है ये, और हालांकि आपको ये पता है, लेकिन पता तो है, आप पढ़ना तो पड़ेगा, लेकिन जिनको नहीं पता है भैया याद करना ही पड़ेगा। राजस्थान की वस्त्र नगरी कहते हैं भीलवाड़ा को। राजस्थान का मैनचेस्टर भी कहा जाता है भीलवाड़ा को। वस्त्र नगरी भी कौन सी है? भीलवाड़ा है। और राजस्थान का मैनचेस्टर भी भीलवाड़ा को ही कहते हैं। अब मैनचेस्टर का मतलब क्या है ये भी हम आपको बताने वाले हैं। तो राजस्थान का नवीन मैनचेस्टर आपको याद रखना है साथियों, ये भिवाड़ी अलवर को कहा जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बनते हैं, राजस्थान का मैनचेस्टर तो भीलवाड़ा, राजस्थान का नवीन मैनचेस्टर, नवीन मतलब नया, तो ये भिवाड़ी अलवर है साथियों। कौन सा है? भिवाड़ी अलवर। और राजस्थान की वस्त्र नगरी कौन सी है? भीलवाड़ा। ये मैनचेस्टर यहाँ पर भी है, नवीन मैनचेस्टर यहाँ पर भी है। मैनचेस्टर भीलवाड़ा हमने देखा, नवीन मैनचेस्टर भिवाड़ी अलवर देखा। तो भाई मैनचेस्टर का मतलब होता क्या है ये चीज़ समझना अब आप। मैनचेस्टर का है, मतलब है साथियों इंग्लैंड का एक शहर है ये। मैनचेस्टर क्या है? इंग्लैंड का एक शहर का नाम है ये, जो पूरे विश्व में सूती वस्त्र उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। पूरे विश्व में साथियों, संपूर्ण विश्व में सूती वस्त्र उत्पादन के लिए इंग्लैंड का शहर मैनचेस्टर प्रसिद्ध है, पूरे विश्व में प्रसिद्ध है। इसी वजह से अब राजस्थान में जो भीलवाड़ा है साथियों, ये भी राजस्थान में प्रसिद्ध है। किसके लिए? सूती वस्त्र उत्पादन के लिए। इसी वजह से भीलवाड़ा को क्या कहा जाता है? राजस्थान का मैनचेस्टर कहा जाता है। जबकि राजस्थान का नवीन मैनचेस्टर किसको कहा जाता है? भिवाड़ी अलवर को कहा जाता है। किसको कहा जाता है मित्रों? भिवाड़ी अलवर को कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे हम बात करेंगे सहकारी क्षेत्र में सूती वस्त्र मिल। भाई हमने निजी क्षेत्र में देखा, सार्वजनिक क्षेत्र में देखा, अब एक और भाग आ जाता है सहकारी क्षेत्र में सूती वस्त्र मिल। तो गुलाबपुरा सहकारी कताई मिल्स भीलवाड़ा में है, गंगानगर सहकारी कताई मिल्स हनुमानगढ़ में है और गंगापुर सहकारी कताई मिल्स भीलवाड़ा में। अब देखो एक इंपॉर्टेंट फैक्ट, क्वेश्चन पूछा कि गंगानगर सहकारी कताई मिल्स का है, तो ऑप्शन में हंड्रेड परसेंट गंगानगर भी रहेगा। अब गंगानगर का नाम सुनते ही अपन क्या, गंगानगर, गंगा नहर का नाम देखते ही हम क्या करेंगे साथियों, गंगानगर है, नहर नहीं है ना, कि यार गंगानगर का सरकारी कताई मिल्स नाम है तो गंगानगर में स्थित होगी, लेकिन ऐसा नहीं है। गंगानगर सहकारी कताई मिल से हनुमानगढ़ जिले में स्थित है। कब स्थापित की गई थी? उन्नीस सौ अठहत्तर में। गुलाबपुरा सहकारी कताई मिल भीलवाड़ा में स्थित है। कब स्थापित की गई थी? उन्नीस सौ पैंसठ में। और गंगापुर सहकारी कताई मिल साथियों कौन सी? गंगापुर सहकारी कताई मिल से है, यह आपके भीलवाड़ा जिले में स्थित है और ये कब स्थापित की थी? उन्नीस सौ इक्यासी में। कब स्थापित की गई थी? उन्नीस सौ इक्यासी में। तो आपको तीनों ही याद रखना है। सहकारी क्षेत्र में जो सूती वस्त्र मिल के अंतर्गत जो प्रमुख प्रमुख है वो मैंने बता दिए। गुलाबपुरा सहकारी कताई मिल्स भीलवाड़ा, गंगानगर सहकारी कताई मिल्स हनुमानगढ़, गंगापुर सहकारी कताई मिल्स भीलवाड़ा। इसकी जो देखो दो तो भीलवाड़ा में और एक हनुमानगढ़ में है, तो गंगापुर और गुलाबपुरा तो भीलवाड़ा में और गंगानगर हनुमानगढ़ में स्थापित पैंसठ, इक्यासी और ये अठहत्तर में साथियों। अब इन तीनों सहकारी क्षेत्र की जो सूती मिले हैं इनको मिलाकर के साथियों क्या बना दिया गया है? spinfed की स्थापना की गई है। इन तीनों सहकारी कताई मिल को जो दो आप भीलवाड़ा और एक आपके हनुमानगढ़ में, इन तीनों सहकारी कताई मिलों को मिलाकर के किसकी स्थापना की गई है? spinfed की स्थापना की गई है। तो साथियों एक चीज यहाँ पर एक ध्यान देने वाली बात है कि ये जो spinfed है इसका आपको जब स्थापित की गई, इस spinfed की जो स्थापना की गई है, यहाँ से प्रश्न आपके बन सकता है। क्या बन सकता है कि भाई इसकी स्थापना कब की गई? तो spinfed की स्थापना की गई एक अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को। कब की गई? एक अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को। spinfed का पूरा नाम क्या है? राजस्थान राज्य सहकारी स्पिनिंग व जिनिंग मिल्स संघ। ये किसका नाम है? spinfed का पूरा नाम है साथियों, जिसकी स्थापना की गई थी एक अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को। देखो किनको मिला करके की गई थी? गुलाबपुरा सहकारी कताई मिल, गंगापुर सहकारी कताई मिल और गंगानगर सहकारी कताई मिल, इन तीनों को ही मिलाकर के spinfed की स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे में की गई है साथियों। spinfed का पूरा नाम याद रखना है, राजस्थान राज्य सहकारी स्पिनिंग व जिनिंग मिल्स संघ। ये किसका नाम है? ये spinfed का नाम है। spinfed क्या है कि जो सहकारी मिले थी, सहकारी सूती वस्त्र मिले थी, उनको मिलाकर के एक नई, एक नया मतलब संघ बना दिया गया, जिसको ही कहा गया साथियों spinfed, जिसका पूरा नाम क्या है? राजस्थान राज्य सहकारी स्पिनिंग व जिनिंग मिल्स संघ। तो ये है आपके सूती वस्त्र उद्योग के अंतर्गत। सूती वस्त्र उद्योग को हमने पूरा पढ़ लिया है साथियों। अब चलिए अगले उद्योग की तरफ बढ़ते हैं। तो चलिए अगला उद्योग देखेंगे। अगले आपके दूसरा जो उद्योग है उसका नाम है चीनी उद्योग। टॉपिक डालिए बिल्कुल चीनी उद्योग का। चीनी उद्योग को बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ेंगे।
सभी को पता होगा कि चीनी का प्रयोग ए, कोई भी चीज़ में मिठास लाने के लिए किया जाता है। चीनी का प्रयोग कोई भी चीज़ में मिठास लाने के लिए किया जाता है। और चीनी का जो कच्चा माल होता है साथियों, वो कौन सा है? गन्ना। मतलब गन्ने से ही चीनी बनाई जाती है। राजस्थान में कृषि आधारित दूसरा प्रमुख उद्योग है ये। राजस्थान में कृषि आधारित दूसरा प्रमुख उद्योग कौन सा है? चीनी उद्योग है। और इसका जो कच्चा माल है, इसका चीनी का कच्चा माल लिखिए कौन सा है साथियों? गन्ना। गन्ने से क्या बनाई जाती है? चीनी, जिसको हम शक्कर भी कहते हैं, जिसको शक्कर भी कहा जाता है साथियों। अतः चीनी मिलों की स्थापना ज़्यादातर गन्ना उत्पादक क्षेत्र के आसपास की जाती है साथियों। नॉर्मल सी चीज़ है कि भाई चीनी किससे बन रही है? गन्ने से बन रही है। तो चीनी के जो उद्योग है, चीनी की जो मिलें हैं, ये कहाँ पर बनाई जाएगी? जहाँ गन्ने का ज़्यादा उत्पादन होगा वहीं पर क्या बनाई जाएगी? चीनी की मिलें बनाई जाएगी साथियों। राजस्थान में वर्तमान में चार चीनी मिलें हैं। कितनी है राजस्थान में वर्तमान में कुल कितनी चीनी मिलें हैं? तो भाई चार चीनी मतलब शक्कर की मिलें हैं। तो देखो इन चारों ही शक्कर की मिलों को पढ़ लेते हैं साथियों कि कौन कौन सी है, कब स्थापित की गई थी और कहाँ पर स्थित है। ये ही इम्पोर्टेंट चीज़ है सबसे ज़्यादा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, चीनी उद्योग के बारे में इन मिलों को अच्छी तरह से देख लेते हैं। देखो सबसे पहले पहले जो नाम आता है वो है the Mewar sugar mills. क्या नाम है साथियों? The Mewar sugar mills. भाई शुगर के दो, चीनी के दो, शक्कर के दो, बात एक ही है साथियों। तो the Mewar sugar mills आपके भूपाल सागर में स्थित है। और भूपाल सागर कहाँ पर पड़ता है? चित्तौड़गढ़ में पड़ता है साथियों। कहाँ पर पड़ता है? चित्तौड़गढ़ में। 1932 में the Mewar sugar mills की स्थापना की गई थी। राजस्थान में प्रथम चीनी मिल है साथियों। ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट बन रहा है यहाँ से कि राजस्थान की प्रथम चीनी मिल कौन सी है, तो उत्तर क्या रहेगा? The Mewar sugar mill Rajasthan की प्रथम चीनी मिल है, जिसकी स्थापना 1932 में की गई थी। कहाँ पर? चित्तौड़गढ़ के भूपाल सागर में। कहाँ पर की गई थी? चित्तौड़गढ़ के भूपाल सागर में the Mewar sugar mills की स्थापना 1932 में की गई थी। और ये क्या है? राजस्थान में प्रथम चीनी मिल या शक्कर मिल है या शुगर मिल है। साथियों ये निजी क्षेत्र में है। किस क्षेत्र में है? निजी क्षेत्र में। निजी क्षेत्र और सार्वजनिक क्षेत्र का मतलब मैंने बता ही दिया था पहले आपको कि भाई निजी क्षेत्र में किसी व्यक्ति विशेष की होती है और सार्वजनिक क्षेत्र में साथियों गवर्नमेंट पर, गवर्नमेंट का उस पर अधिकार होता है। तो चलिए आगे बढ़ेंगे, दूसरी चीनी मिल को देख लेते हैं। आपके दूसरे नंबर पे जो चीनी मिल आती है वो है साथियों the Ganganagar sugar mills. कौन सी? The गंगानगर शुगर मिल्स, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ सैंतीस में की गई थी। कब की गई थी? उन्नीस सौ सैंतीस में। कहाँ पर की गई थी साथियों इसकी स्थापना? तो द गंगानगर शुगर मिल्स की स्थापना श्री गंगानगर जिले में की गई। किस जिले में की गई? श्री गंगानगर जिले में। ये भी निजी क्षेत्र में ही कार्यरत है। किस क्षेत्र में? निजी क्षेत्र में ही कार्य करती है द गंगानगर शुगर मिल्स साथियों। लेकिन यहाँ पर उन्नीस सौ छप्पन से सार्वजनिक क्षेत्र में ये आ चुकी है। जब इसकी स्थापना हुई तो उन्नीस सौ सैंतीस में इसकी स्थापना हुई श्री गंगानगर में। किस क्षेत्र में? निजी क्षेत्र में, किसी व्यक्ति विशेष का अधिकार था। लेकिन उन्नीस सौ छप्पन में गवर्नमेंट ने साथियों इसको अपने अंडर में ले लिया, तब से ये किस में आ चुकी है? सार्वजनिक क्षेत्र में आ चुकी है। यहीं पर शराब बनाने की डिस्ट, डिस्टिलरी स्थित है साथियों। कहाँ पर? द गंगानगर शुगर मिल्स में शराब बनाने की डिस्टिलरी स्थित है। तो ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है कि शराब बनाने की डिस्टिलरी कौन सी शुगर मिल्स में स्थित है? द गंगानगर शुगर मिल्स में शराब बनाने की डिस्टिलरी स्थित है। और अगर हम देखें द गंगानगर शुगर मिल्स को, तो साथियों उन्नीस सौ सैंतीस में उन्नीस सौ सैंतीस में स्थापित की गई, श्री गंगानगर में स्थापित की गई, निजी क्षेत्र की थी। उन्नीस सौ छप्पन में सरकार ने इसे सार्वजनिक क्षेत्र में ला दिया। देखो जब हम कांच उद्योग पढ़ेंगे ना, कांच उद्योग, तो वहां पर ये कांच उद्योग में ये द गंगानगर शुगर मिल्स का नाम आने वाला है, क्योंकि कांच उद्योग भाई शराब जो बना होती है साथियों, किसमें रखते हैं उसको? कांच, कांच का जो सिस्टम होता है, कांच की जो बोतल होती है, उसी में तो शराब को रखा जाता है। तो इसका संबंध कांच उद्योग से भी आने वाला है साथियों, इसलिए इसको विशेष तौर पे याद रख लेना है द गंगानगर शुगर मिल्स को। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे, तीसरी जो शुगर मिल है उसको देख लेते हैं। तीसरी शुगर मिल है केशोराय पाटन सहकारी शुगर मिल्स। क्या नाम है? केशोराय पाटन सहकारी शुगर मिल्स इसका नाम है। कहाँ पर स्थित है? केशोराय पाटन कहाँ पर पड़ता है? बूंदी जिले में पड़ता है साथियों। और केशोराय पाटन सहकारी शुगर मिल्स की स्थापना कब की गई थी? उन्नीस सौ पैंसठ में की गई थी। कब की गई थी? उन्नीस सौ पैंसठ में। किसकी? केशोराय पाटन सहकारी शुगर मिल्स की स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ में की गई। कहाँ पर की गई? बूंदी में की गई और सहकारी क्षेत्र में की गई साथियों, इसीलिए इसका नाम क्या है? केशोराय पाटन सहकारी। ऊपर ही आ, आ रहा है ना नाम, सहकारी शुगर मिल्स, तो ये सहकारी क्षेत्र में स्थापित है और पिछले तेरह वर्षों से ये बंद है भाई। इंपॉर्टेंट बात तो ये है कि पिछले तेरह वर्षों से केशोराय पाटन सहकारी शुगर मिल्स क्या है? बंद है साथियों। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, चौथे नंबर पे है उदयपुर शुगर मिल्स। कौन सी? उदयपुर शुगर मिल्स है साथियों। अब नाम से पता चल रहा है कि भाई उदयपुर शुगर मिल्स है तो कहाँ पर स्थापित होगी? उदयपुर में स्थापित की गई। और साथियों कब स्थापित की गई? उन्नीस सौ छिहत्तर में उदयपुर शुगर मिल्स की स्थापना उदयपुर में की गई थी। तो ये चार प्रमुख चीनी मिलें थी जिनको हमने पढ़ लिया है। रिवाइज करा देता हूँ साथियों आपको एक बार, देखिएगा।
पहले नंबर पे हमने पढ़ा है the Mewar sugar mills. कौन सी पढ़ी? The Mewar sugar mills पहले नंबर पर हमने पढ़ी है। कहाँ पर स्थित है? भोपाल सागर चित्तौड़गढ़ में। कब स्थापना की गई? 1932 में। खास बात क्या है कि राजस्थान की प्रथम चीनी मिल है और साथियों ये निजी क्षेत्र में स्थापित है साथियों। दूसरे नंबर पे जो हमने चीनी मिल पढ़ी वो है the Ganganagar sugar mills. Important बात, सारी चीज़ें मैंने बिल्कुल पॉइंट वाइज आपको पढ़ा रहा हूँ। उन्नीस सौ सैंतीस में स्थापित की गई, श्री गंगानगर में स्थित है, निजी क्षेत्र में स्थापित की गई। 1956 से इसे क्या कर दिया? सार्वजनिक कर दिया और यहीं पर शराब बनाने की डिस्टिलरी भी स्थित है। नेक्स्ट तीसरे नंबर पे जो हमने पढ़ी केशोरायपाटन सहकारी शुगर मिल, सहकारी क्षेत्र में कार्यरत है, बूंदी में स्थित है। उन्नीस सौ पैंसठ में इसकी स्थापना की गई, लेकिन वर्तमान में क्या है साथियों, ये बंद है केशोरायपाटन सहकारी शुगर मिल से। चौथे नंबर पे पढ़ा उदयपुर शुगर मिल्स, कहाँ पर स्थित है? उदयपुर में। ये ऐसे नहीं पूछेगा, प्रश्न आएगा कि उदयपुर शुगर मिल्स है साथियों, इसकी स्थापना कब की गई? तो भैया जी इसकी स्थापना की गई उन्नीस सौ छिहत्तर में। कब की गई साथियों? उन्नीस सौ छिहत्तर में की गई। नेक्स्ट अगला जो उद्योग देखेंगे, दो उद्योग पढ़ लिए, कौन कौन से? सूती वस्त्र उद्योग हमने पढ़ लिया है। फिर इसके बाद में सूती वस्त्र उद्योग के बाद में हमने चीनी उद्योग या फिर शुगर उद्योग जिसको हम कहते हैं साथियों, ये भी हमने पढ़ लिया है। तीसरे उद्योग की तरफ बढ़ते हैं तो तीसरा उद्योग आता है आपके कांच का उद्योग। तो चलिए देख लेते हैं कांच उद्योग के बारे में। कांच उद्योग में क्या-क्या आपको याद रखना है, क्या-क्या इंपॉर्टेंट फैक्ट है, सभी चीज़ों को देखेंगे साथियों। तो देखो कांच उद्योग की अगर हम बात करें, कांच बनाने के लिए सिलिका सैंड प्रमुख कच्चा माल होता है। सिलिका सैंड साथियों रेत से बनाया जाता है एक तरह से। कांच किससे बनाया जाता है? सिलिका सैंड से। प्रमुख कांच उद्योगों को देखेंगे तो देखो प्रमुख कांच उद्योग, इसमें पहला उद्योग आता है आपके the hitech precision glass work. क्या नाम है? The hitech precision glass work. ये क्या है साथियों? ये एक कांच उद्योग है। क्या है ये? एक कांच उद्योग है जो कि आपके धौलपुर जिले में स्थित है। किस जिले में स्थित है? धौलपुर जिले में। ये गंगानगर शुगर मिल्स के अंतर्गत आता है। समझ रहे हो ना बात को? मैंने देखो एक चीज है कि शुगर मिल जो होती है साथियों, ये पूरे वर्ष भर काम नहीं करती है। पूरे वर्ष भर शुगर मिल चलती नहीं है। क्यों नहीं चलती है? क्योंकि शुगर कब बनाओगे आप? जब गन्ने का सीजन रहेगा तभी तो आप शुगर बनाओगे। उस गन्ने को साल भर थोड़ी चला सकते हो। तो गन्ने की फसल आई, दो चार महीने तक आपने शुगर उससे बना ली, गन्ना खत्म, मिल बंद। अब उसके अलावा वो खाली पड़ी रहेगी, खाली पड़ी रहेगी तो क्या मजा आया। इसी वजह से उन उद्योगों में, शुगर मिल के उद्योगों में क्या किया जाता है, कोई अन्य कार्य भी जो समय बचता है ना, जो समय बचता है तो उस समय में साथियों कोई अन्य कार्य किया जाता है। अब यहाँ पर ये जो गंगानगर शुगर मिल है, इसमें चीनी बनाने के अलावा शराब बनाने का कार्य भी किया जाता है। और शराब बनाने के लिए साथियों, उन शराब को पैकिंग करने के लिए जो बोतलें होती है छोटे छोटे, जो अपने होते हैं ना पौवे, पौवे देसी भाषा में कहा जाता है, तो उनको बनाने का कार्य the hitech precision glass work Dholpur के द्वारा किया जाता है। अतः साथियों आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट बात मैं बता रहा हूँ, the hitech precision glass work ये तो पौवे और बोतलें बनाता है और वो उसमें शराब बनाने का कार्य कौन कर रही है? गंगानगर शुगर मिल्स कर रही है और उन शराब को इन बोतलों में भरकर और सप्लाई किया जाता है, जो कि ये the hitech precision glass work है। ये कहाँ पर स्थित है? आपके धौलपुर में स्थित है। तो आशा है आप, मैंने कहा था ना कि काम आएगा कांच उद्योग में द गंगानगर शुगर मिल से, तो साथियों इसी वजह से बोला था मैंने आपसे। नेक्स्ट दूसरे नंबर पे देखें तो दूसरे नंबर पे आता है सेंट गोबेन ग्लास फैक्ट्री। ये आपके भिवाड़ी अलवर में स्थित है। कहाँ पर? भिवाड़ी अलवर में सेंट गोबेन ग्लास फैक्ट्री है। जबकि हमने ऊपर देखा the hitech precision glass work, ये कहाँ है आपके राजस्थान के सबसे पूर्वी जिले धौलपुर में, राजस्थान का सबसे छोटा जिला, राजस्थान में जहाँ सबसे पहले सूर्योदय होता है साथियों, कौन सा जिला है? धौलपुर जिला। और सेंट गोबेन ग्लास फैक्ट्री आपके कहाँ पर स्थित है? भिवाड़ी। भिवाड़ी कहाँ पड़ती है? अलवर जिले में पड़ती है। कहाँ पर पड़ती है भिवाड़ी? अलवर जिले में पड़ती है। साथियों ये फ्रांस की कंपनी की सहायता से, फ्रांस की कंपनी की सहायता से इस फैक्ट्री का, फैक्ट्री को स्थापित किया गया। और ये जो फैक्ट्री है सेंट गोबेन ग्लास फैक्ट्री, ये कार्ड, कार्ड नहीं यार, कार लिखा था, कार जो ए, कार वगैरह है तो इनके कांच मतलब शीशे अपन जिसको बोलते हैं उसको तैयार करने का काम करती है सेंट गोबेन ग्लास फैक्ट्री, जो भिवाड़ी अलवर में स्थापित है। किसकी सहायता से इसको स्थापना की गई? फ्रांस की कंपनी की सहायता से। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपके तीसरी जो ग्लास फैक्ट्री आती है, जो कांच की जो फैक्ट्री आती है वो है सेमकोर ग्लास फैक्ट्री। कौन सी? सेमकोर ग्लास फैक्ट्री साथियों, जो आपके कोटा में स्थित है। किस जिले में स्थित है? कोटा जिले में स्थित है। साथियों दक्षिण कोरिया के क्षेत्र से नहीं, दक्षिण कोरिया के सहयोग से सेमकोर ग्लास फैक्ट्री की स्थापना कोटा में की गई। और सेमकोर ग्लास फैक्ट्री टीवी के पिक्चर ट्यूब बनाने का काम करती है। टीवी में जो पिक्चर ट्यूब होता है ना, इसका काम कौन करती है? तो सेमकोर ग्लास फैक्ट्री के द्वारा जो कोटा में है टीवी के पिक्चर ट्यूब बनाने का कार्य किया जाता है। तो ये सारी ही चीज़ें बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। प्रश्न पूछेगा सेमकोर ग्लास फैक्ट्री कहाँ है? कोटा में। क्या काम है इसका? तो टीवी के पिक्चर ट्यूब बनाती है भाई। किसके सहयोग से? दक्षिण कोरिया के सहयोग से। फिर इसके अलावा जो पूछेगा ऊपर हमने क्या पढ़ा, सेंट गोबेन ग्लास फैक्ट्री कहाँ है? तो आपका आंसर होगा भिवाड़ी अलवर में। पूछेगा कि किसकी सहायता से? तो फ्रांस की कंपनी की सहायता से। क्या करती है सेंट गोबेन ग्लास फैक्ट्री? तो कार, जो कार है इसके कांच और शीशों को बनाने का काम इसके द्वारा किया जाता है। पहले नंबर पे पढ़ा हमने the hitech precision glass work, ये धौलपुर में है और ये गंगानगर शुगर मिल्स के अंतर्गत आता है, उनको सप्लाई करता है शराब की जो चीज़ें होती है बोतलें वगैरह इनको साथियों। तो चलिए आगे बढ़ेंगे हम। आगे हम देखें तो चौथे नंबर पे आता है ऊन उद्योग। कितने उद्योग हमने पढ़ लिए? तीन उद्योग पढ़ लिए साथियों। एक तो सूती वस्त्र उद्योगों को हमने पढ़ लिया है, क्लियर है, कंप्लीट है सभी के।
दूसरे नंबर पे जो हमने पढ़ा है साथियों, कौन सा उद्योग पढ़ा है आपके सूती वस्त्र उद्योग के बाद में? जो शुगर मिल्स है, मतलब जो चीनी उद्योग है, जो चीनी उद्योग है इसको भी हमने पढ़ लिया है। तीसरे नंबर पे हमने कांच उद्योग भी पढ़ लिया है साथियों। अब चौथे नंबर पे जो आता है वो है आपके ऊन उद्योग। कौन सा उद्योग आता है? ऊन उद्योग आता है। तो देखिएगा चौथे नंबर पे हम जो उद्योग पढ़ेंगे उसका नाम है ऊन उद्योग। ऊन के उत्पादन में राजस्थान का प्रथम स्थान है संपूर्ण भारत में साथियों। ऊन के उत्पादन में राजस्थान का प्रथम स्थान है संपूर्ण भारत में। प्रथम स्थान अगर ऊन के उत्पादन में है तो फिर ऊन उद्योग किससे चलेगा? ऊन से ही तो चलेगा साथियों। इसी वजह से हम ये कह सकते हैं कि ऊन उद्योग राजस्थान में, मतलब भारत में प्रथम स्थान रखता है। कहाँ का? राजस्थान का। राजस्थान में प्रतिवर्ष भेड़ों से दो करोड़ छत्तीस लाख किलोग्राम ऊन प्राप्त होती है। ऊन की प्राप्ति किससे हो रही है? भेड़ों से। भाई ऐसा है, राजस्थान का साठ परसेंट भाग रेगिस्तान में, रेगिस्तान वाला है साथियों। यहाँ पर आपको भेड़, भेड़ ऊंट, ये दोनों ही जो आपके जो पशु है साथियों, भेड़ और ऊंट, ये दोनों ही पशु बहुत अधिक मात्रा में देखने को मिलेंगे। तो यहाँ से इन भेड़ों से जो ऊन प्राप्त की जाती है, एक साल में अनुमानित लगभग दो करोड़ छत्तीस लाख किलोग्राम ऊन इन भेड़ों से प्राप्त की जाती है साथियों। और राजस्थान का प्रथम स्थान है ऊन उत्पादन में। किसमें साथियों? भारत की बात करें, अगर भारत की दृष्टि से देखें तो राजस्थान का प्रथम स्थान है भारत में, सभी राज्यों में सबसे आगे है ऊन के उत्पादन में। देखो इसके प्रमुख ऊन उद्योग देख लेते हैं कि भाई प्रमुख ऊन उद्योग कौन-कौन से हैं। तो पहला जो ऊन उद्योग आता है वो स्टेट वूल मिल्स। क्या नाम है? State wool mills. साथियों ये बीकानेर में सरकारी कारखाना है। ये स्टेट वूल मिल्स जो है ये बीकानेर में सरकारी मिल है ये, और इसके द्वारा ऊनी धागा तैयार किया जाता है। जो आपके जो भेड़ है इनसे जो ऊन प्राप्त की जाती है, तो इस ऊन से ऊनी धागा तैयार किया जाता है। कहाँ पर? स्टेट वूल मिल्स में। कहाँ पर किया जाता है? स्टेट वूल मिल्स में तैयार किया जाता है, जो कि कहाँ पर स्थित है? बीकानेर में स्थित है साथियों। ये एक सरकारी क्षेत्र में काम करती है, सार्वजनिक क्षेत्र में मतलब। दूसरा जो ऊन उद्योग देखेंगे तो दूसरे नंबर पे आता है जोधपुर ऊन फैक्ट्री। कौन आता है साथियों? जोधपुर ऊन फैक्ट्री दूसरे नंबर पे आता है। कहाँ पर? नाम से पता चल रहा है कि जोधपुर ऊन फैक्ट्री नाम है, तो कहाँ पर स्थित होगी? जोधपुर में। साथियों जोधपुर ऊन फैक्ट्री के द्वारा ऊनी धागा, कंबल और कालीन बनाए जाते हैं। तो देखो ऊनी धागा, कंबल और कालीन किस ऊन फैक्ट्री के द्वारा बनाए जाते हैं, तो आपका क्या उत्तर होगा? जोधपुर ऊन फैक्ट्री के द्वारा ऊनी धागा, कंबल और कालीन बनाए जाते हैं। तीसरी जो ऊन की फैक्ट्री देखें तो ये आपके आती है विदेशी आयात निर्यात संस्था। कौन सी? विदेशी आयात निर्यात संस्था, जो कि आपके कोटा में स्थित है। कहाँ पर स्थित है ये? कोटा जिले में स्थित है साथियों। यहाँ एक कॉम्बिंग संयंत्र है, कॉम्बिंग संयंत्र है जिसकी वार्षिक क्षमता 35 लाख किलोग्राम है साथियों। कहाँ पर? प्रश्न पूछ लिया कि किसमें, किस आप ऊन उद्योग में, किस ऊन मिल में कोम्बिक संयंत्र स्थित है? तो आपका आंसर रहेगा विदेशी आयात निर्यात संस्था कोटा में एक कोम्बिक संयंत्र है। नेक्स्ट बात करें तो देखो वस्टर्ड स्पिनिंग मिल और वस्टर्ड स्पिनिंग मिल, एक तो चूरू में स्थित है और एक लाडनू में स्थित है। दोनों को याद रखना है, लाडनू में भी है और चूरू में भी स्थित है साथियों। अब कुछ विशेष फैक्ट है जिनको मैंने लिखा है ऊन से संबंधित, उद्योग से संबंधित है। पहला फैक्ट है ऊन मंडी। तो राजस्थान में ऊन मंडी कहाँ पर स्थित है? बीकानेर में स्थित है। क्योंकि ऊन उद्योग के अंतर्गत अगर हम बात करें तो ऊन उद्योग का संबंध ऊन मंडी से भी है साथियों, तो इसको भी आपको याद रखना है कि राजस्थान में ऊन मंडी कहाँ पर स्थित है? बीकानेर जिले में स्थित है। और ये जो बीकानेर जिले में ऊन मंडी स्थित है ये एशिया की सबसे बड़ी ऊन मंडी है भाई। एशिया की, राजस्थान भारत की नहीं बात कर रहे हैं, एशिया की बात कर रहे हैं। तो एशिया की सबसे बड़ी ऊन मंडी कहाँ पर स्थित है? बीकानेर में स्थित है। दूसरा इंपॉर्टेंट फैक्ट जो आता है वो है ऊंट अनुसंधान केंद्र, सॉरी ऊंट क्या, ऊन अनुसंधान केंद्र। ऊन अनुसंधान केंद्र आपके अविका नगर टोंक जिले में स्थित है। कहाँ पर? अविका नगर टोंक जिले में स्थित है। तीसरा आता है केंद्रीय ऊन विकास बोर्ड, ये आपके जोधपुर में है साथियों। कहाँ पर है? जोधपुर में। और चौथा आता है सर्वाधिक उत्पादन में, जो ऊन का सर्वाधिक उत्पादन राजस्थान में कहाँ होता है? जोधपुर में ही होता है। राजस्थान में ऊन का सर्वाधिक उत्पादन किस जिले में होता है? तो आंसर रहेगा आपके जोधपुर जिले में होता है। और साथियों गलीचा प्रशिक्षण केंद्र आपके बीकानेर जिले में स्थित है। तो ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट है, एक एक जगह से कहीं से भी आपके क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं। ये कंप्लीट होता है आपके क्लास नंबर चौंतीस कंप्लीट हो चुकी है साथियों। अब उद्योग के अभी दो उद्योग की दो क्लास आना और बाकी है, क्योंकि टॉपिक बड़ा है और मैं बिल्कुल आपको डिटेल से पढ़ा रहा हूँ, तो इसी वजह से क्लास दो क्लास से और आएगी साथियों। मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करिएगा, लाइक शेयर करना आप भूल जाते हो, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना साथियों। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन यदि ऑन करते हो तो प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बिल्कुल पहुंचा देगा यूट्यूब। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।